तो आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसे Android phones के बारे में बात करने वाले हैं जो कि अब internet का इस्तिमाल नहीं कर पाएंगे, internet को browse नहीं कर पाएंगे और उनको काफे ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है अगर हम बात करते हैं internet की और इसी के साथ मैं आपको एक इसका solution भी बताने वाला हूँ तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा खास हो सकती है अगर आप एक Android यूजर है तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से एक नहीं कमाल धमाल बेमिसाल वीडियो में मेरे नाम है अतुल आप देख रहे हैं Indie Genuine Tech YouTube चैनल दोस्तों बेना किसी बिलिम क्या ये करते हैं प्रारब सब्सक्राइब कीजिए Indie Genuine Tech YouTube चैनल को वेल आइकन को दबाईए All का option सेलेक्ट कीजिए हमारी free useful वीडियो मिस ना करने के लिए दोस्तों आपके internet को properly work करने के लिए आपके internet को properly browse कर सके इसके लिए OS की compatibility आपके browser की web domains की compatibility को बनाये रखने के लिए कई certificate authorities होती हैं जो certificate provide करती हैं अब इसी एक certificate authority का नाम है Let's Encrypt ये दोस्तों 5 साल पहले जो है trend में आया था 5 साल पहले चलन में आया था अब वो है 5 सालों से work कर रहा है और इतने दिनों में Let's Encrypt जो है वो आपका काफी एक बड़ा amount ले लिया है तकरीबन 30% इसकी dominance हो गई है market में यानि आप जो Android phone use करते हैं कहीं ने कहीं उसकी भी जो certificate authority इसी दोरा provide की गई है अब अगर हम बात करते हैं दोस्तों इसकी compatibility की तो इसकी जो compatibility है उसकी कुछ issue की वज़े से अब ये जो है expire होने जा रहा है 1 सप्टेंबर 2021 में यानि ये जो certificate था इसके एंडर जितने सारे smartphone आते थे जो कि इसके साथ compatible थे वो जो है अब काम नहीं करेंगे उसमें आपको internet 2016 के बाद तो अगर आपके पास कोई ऐसा device है जो कि android 7.1.1 को support करता है और आपका update नहीं हुआ है अभी तक 2016 के बाद भी तो आप ये समझे है कि उन android phones में अब जो है काम नहीं करने वाला है तो कि देखिए दोस्तों जो आपकी route करने की process होती है और जो आपके authorities होती है वो certificate provide करती है तो route certificate एक काफी wide range और wide variety of OS को support करना चाहिए अब ये जो है trusted होना चाहिए आपके OS से भी और आपके browser से भी अगर ये सारे इसको trustworthy नहीं मानते हैं अगर ये इस्तमाल नहीं करते हैं तो कोई भी browser हो कोई भी आपका OS हो वो support नहीं करेगा तो लेकिन इसमें क्या लगते हैं सबको compatible बनाने के लिए इसमें सालों लग जाते हैं तो जो smartphone आपके ISRG X1 route को support नहीं करते हैं जो कि आपके इंडेंटरस को डौरा cross signed है let's encrypt का भी इसमें रोल है तो वो जो है definitely support नहीं करने वाले हैं अब यहां बात आती है कि इसमें आपको कौन-कौन से Android phones आएंगे तो तो इसमें अब जो है browser आपका support नहीं करेगा क्योंकि अब जो नया आ गया है तो वो जो है आक्सवन पे जो आपके आक्सवन वाले updated है उन्हें पर वो compatible होगा उन्हें पर वो चलने वाला है तो आप यह समझ लिए कि अगर आपके पास Android 5 है 6 है तो वहां आपका work नहीं करने अब आपका Firefox कहेंगे जो Firefox browser है वो आपका किस पर support करता है तो definitely वो आपके Android 5 Plus पर support करता है Android 5.1.1 पर भी वो support करता है यानि आप देख सकते है Play Store पर जाके check कर सकते हैं तो अगर आपका 5.1.1 है तब definitely मेरे इसाफ से तो आपका support करना चाहिए Firefox तो वहां से अगर आपको Firefox मिल जाता है और आपका 5 से मतलब अबब है 5 है तो definitely आप internet को browse कर पाएंगे जब इस certificate authority expired हो जाती है इसका time खतम हो जाता है तब भी आप internet को browse कर पाएंगे लेकिन आपको सतर्क हो जाने वाली बात है कि यह जो आपका 7.1.1 है तो आपको update कर लेना चाहिए चूँकि अगर आप Chrome अगरा से use करना चाहते हैं तो आपका android 7.1.1 के जो अधर बाद में आते हैं आपके 8 आ गया आपका 9 आ गया तो यह latest वाले में भी चलने माला है अभी आपके पास time है आप जो है उस time के दौरान एक नयाए smartphone खरीच सकते हैं अगर फिर आपको नहीं खरीदना है आपको बहु आपको जो है और मिल जाता है एक सारा कि आपको firefox में आपको इस्तमाल करने के लिए मिलेगा लेकिन और फिर आप कुछ उसमें कर नहीं सकते हैं अधर ब्राउजर से आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से ब्राउज नहीं कर पाएंगे लेकिन अब बात आती है जो आपके 5 से नीचे हैं आपके 4 हो गएं 3 हो गएं जिसके पास काफी ज़्यादा पुराना बचा हो दोस्तों तो उनके लिए काफी ज़्यादा समस्या होने वाली है वो अब उनको अपडेट करना ही पड़ेगा आप उसको सिर्फ कालिंगरे के लिए इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप आपके पास ऐसे Android phones हैं तो आपको अपडेट करने की ज़रूरत है अगर आप नहीं भी अपडेट करना चाहते हैं यह आपके ओपर completely depend करता है मेरा काम था आपको एक छोटे से information देना अगर आपके लिए helpful लगी हो तो definitely आप like का बटन दबा सकते हैं चैनल को subscribe कर सकते हैं और अगर आपको पसंद वीडियो आई हो तो इसको श्यार भी कर सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियों तब तक के लिए जाहिन वहन दिमातर हो